नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दुनिया में बहुत ही कम लोग जानते हैं औरतों का यह भाग है सबसे ज्यादा पवित्र। इसी के साथ इस वीडियो में हम जानेंगे कि औरत के कौन से लक्षण उसे पूरे परिवार के लिए भाग्यशाली बनाते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, पूरी दुनिया में बहुत कम लोग जानते हैं कि औरत का सबसे पवित्र अंग कौन सा है। अगर आप जान लेंगे यह बात तो पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। दोस्तों, हर व्यक्ति को यह बात जानने की उत्सुकता रहती है कि आखिर महिला के अंदर सबसे पवित्र अंग कौन
होता है। दुनिया का हर व्यक्ति इस बात को जरूर जानना चाहेगा। आपको बता दें कि कई लोग ऐसे हैं जो महिलाओं के पैरों को सबसे पवित्र अंग मानते हैं, लेकिन सच्चाई कुछ और ही है। भारतीय संस्कृति में महिलाओं को पूजनीय माना गया है, उन्हें सबसे सम्मान प्राप्त है। यही वजह है कि हमारे यहां कन्याओं के पूजन की परंपरा है। सामुद्रिक शास्त्र की बात करें तो इनमें महिलाओं और गृहिणियों के अंगों के बारे में विस्तृत रूप से प्रकाश डाला गया है। उनका कौन सा लक्षण किसी पुरुष के लिए बेहतर या भाग्य बदलने वाला होगा, इस सवाल के जवाब भी सामुद्रिक शास्त्र में है। इसमें महिलाओं के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक की स्थिति और उसका फल बताया गया है। इसमें महिलाओं के बड़े अंगों का भी करें तो इनमें महिलाओं और गृहिणियों के अंगों के बारे में विस्तृत रूप से प्रकाश डाला गया है। उनका कौन सा लक्षण किसी पुरुष के लिए बेहतर या भाग्य बदलने वाला होगा, इस सवाल के जवाब भी सामुद्रिक शास्त्र में है। इसमें महिलाओं के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक की स्थिति और उसका फल बताया गया है। इसमें महिलाओं के बड़े अंगों का भी अलग अलग फल बताया गया है। शायद यही वजह है कि जब हमारे घर के बुजुर्ग विवाह के लिए लड़की देखने जाते थे तो वह शारीरिक सुंदरता की बजाय बालिका के शारीरिक अंगों और लक्षणों पर अधिक गौर करते थे। चलिए आपको बताते हैं कि महिलाओं का कौन सा अंग सबसे पवित्र है। लेकिन उससे पहले आइए जानते हैं कि महिलाओं के कौन से बड़े अंग पति और परिवार के भाग्य को बदलने वाले और शुभ कार्य होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले। पहले लक्षण लंबे और बड़े बाल। शास्त्रों में वर्णित है कि लंबे बालों वाली महिलाएं पद्मिनी होती हैं, अर्थात उच्च कोटि की होती है। लंबे और रेशमी बाल सुंदरता और सौंदर्य का प्रतीक है। भगवती देवी का कोई भी चित्र या प्रतिमा देखें तो पाएंगे कि उनके बाल हमेशा लंबे होते हैं। लंबे बालों वाली महिलाएं पति के लिए सौभाग्यशाली साबित होती है। दूसरा लक्षण लंबी गर्दन। सामुद्रिक शास्त्र में लंबी गर्दन वाली महिलाओं को मंगलकारी माना। ऐसी स्त्रियां बहुत ही सौभाग्यशाली होती है। ऐसी स्त्री के पति को यश, सम्मान और प्रसिद्धि मिलती है समाज में और उनके हर कार्य में सफलता मिलेगी। ऐसे लोग बहुत ही ज्यादा भरोसेमंद होते हैं।
दोस्तों, चौथा लक्षण माथा बाधा रहित होना चाहिए, यानी कोई भी अगर निशान, जैसे कोई का निशान है, अगर यह निशान जन्मजात है तो यह परेशानी पैदा करता है। ऐसे लोग फिर चाहे वह लड़की हो या लड़कियां, बहुत ही ज्यादा गुस्से वाले होते हैं, काफी हद तक स्वार्थी भी होंगे। ऐसे लोग जल्दबाज और जिद्दी प्रवृत्ति के होते हैं। वही यह निशान जन्मजात न होकर बाद में बना हो, यानी जन्म के बाद माथे पर चोट आती है और चोट का निशान रह जाता है, तो मतलब है कि उनके मंगल कमजोर है। और जिस भी व्यक्ति का मंगल कमजोर होता है उसे बारह साल से कम उम्र में ही माथे पर चोट जरूर लगती है। ऐसे लोगों की मैरिड लाइफ बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होती है, मतभेद रहते हैं अपने जीवन साथी के साथ। और जिन भी लोगों के माथे पर अगर किसी भी तरह का चोट का निशान या जले का निशान है तो ऐसे लोगों को अपने माथे पर चंदन जरूर लगाना चाहिए, इससे आपका भाग्य प्रबल होता है। पांचवा लक्षण शरीर की गंध और शरीर पर बहुत ज्यादा बाल होना। अगर किसी भी व्यक्ति के पसीने में, खासकर महिलाओं में बहुत ज्यादा बदबू होती है या उसके शरीर पर बाल बहुत ज्यादा है, तो निश्चित ही ऐसी स्त्रियां शनि दूषित हैं। और श्रेणी अगर दूषित हो तो ऐसी स्त्री किसी भी कार्य में सफल नहीं हो पाती। ऐसी स्त्री के परिवार वालों को भी असफलता देखनी पड़ती है। चरित्र भी ऐसे लोगों का अच्छा नहीं रहता, हमेशा उनके कामों में देरी होगी। ऐसे लोग कभी भी सुबह जल्दी नहीं उठा पाएंगे, निशाचर प्रवृत्ति के होंगे। ऐसी स्त्रियां दूसरों पर जल्द भरोसा नहीं करती हैं। अगर सामान्य बाल है या सामान्य गंध है पसीने की तो यह ठीक है, लेकिन अगर बहुत ज्यादा गढ़ है तो यह शुभ लक्षण नहीं है। ऐसी स्त्रियों को हमेशा ही परफ्यूम, मित्र और सुगंध की चीजों का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए, इससे उनका शुक्र ग्रह मजबूत होगा। छठा लक्षण है आवाज। दोस्तों, अगर पुरुषों की बात करें तो जिन पुरुषों की या लड़कों की आवाज तेज होगी और स्पष्ट होगी, ऐसे लड़के बहुत भरोसेमंद होंगे, बहुत ही ज्यादा प्रबल होता है। जिनके बाद एक बार में स्पष्ट ना हो तो विश्वास कमजोर, हमेशा अपने जीवन में कंफ्यूज रहेंगे, क्योंकि बहुत तेज आवाज की लड़कियां हैं। ऐसी स्त्रियों को जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है। किसी भी कार्य उन्हें अपने जीवन में हर तरह का सुख बहुत ही आसानी से मिलता है। सातवां लक्षण पास करती है, बहुत जल्दी जल्दी चलते हैं, पर ऑन की करें तो बिल्कुल हैं, यानी हल्की आवाज के लड़के हैं, जिनके बाद एक बार में स्पष्ट ना हो। चाहे पुरुषों की बात करें तो जिन पुरुषों की या लड़कों की आवाज तेज होगी और स्पष्ट होगी, ऐसे लड़के बहुत भरोसेमंद होंगे। उनका सूर्य बहुत ही ज्यादा प्रबल होता है और वह हर क्षेत्र में सफल होते हैं, चाहे नौकरी करें या व्यापार करें तो बिल्कुल अपने दम पर सफलता पाएंगे। हल्की आवाज के लड़के हैं, जिनके बाद एक बार में स्पष्ट ना हो तो ऐसे लोगों का आत्मविश्वास कमजोर होगा और हमेशा अपने जीवन में कंफ्यूज रहेंगे। और वहीं अगर स्त्रियों की अपनी वाली स्त्रियां हैं या जो बहुत तेज आवाज की लड़कियां हैं, ऐसी स्त्रियों को जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है।
किसी भी कार्य में सफलता पाने के लिए, जबकि धीमी आवाज वाली से मीठी आवाज की लड़कियां बहुत ही भाग्यशाली मानी जाती हैं। उन्हें अपने जीवन में हर तरह का सुख बहुत ही आसानी से मिलता है। सातवां लक्षण, जो लोग चलते समय पैरों से बहुत ज्यादा आवाज करते हैं, खास करके घर की महिलाएं अगर चलते हुए पैरों से आवाज करती है, बहुत तेज चलते हैं, बहुत जल्दी जल्दी चलते हैं, तो यह भी अच्छा लक्षण नहीं है, कार्य अच्छा नहीं बना। इसीलिए स्त्रियों को पायल पहनना चाहिए। चलते समय पायल की मधुर ध्वनि से धर्म में सूखता और सकारात्मक रहे। आठवां लक्षण आंखें। दोस्तों, कहावत तो सुनी ही होगी, हमारे व्यक्तित्व का नहीं चाहिए, यानी कि कोई भी चोट का निशान आंखों के आसपास नहीं होना चाहिए, के आसपास नहीं होना चाहिए और आंखों में चमक होनी चाहिए। ऐसी स्थिति पूरे घर के लिए बहुत ही ज्यादा शुभ मानी जाती है। नवा लक्षण नाखून। जिन भी लोगों के नाखून चबाने की आदत होती है तो यह सीधा सीधा अपने दुर्भाग्य को निमंत्रण देने के बराबर है। जो नाखून चबाने वाले लोग होते हैं वह हमेशा किसी न किसी मानसिक दबाव में होंगे, किसी न किसी गुंडा का शिकार होंगे। ऐसी स्त्रियों के जीवन में ठहराव नहीं आता है, जबकि जिनके नाखून लंबे चमकदार होती है, ऐसे लोग बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली होते हैं, भाग्य आता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जहां महिलाओं की पूजा की जाती है वहां देवताओं का निवास होता है, और जहां इनका अपमान होता है, इन्हें गालियां दी जाती है, इन्हें बार बार परेशान किया जाता है, तो वहां पर गलती से भी देवी देवता निवास नहीं करते। इसीलिए महिला का सम्मान करें। महिला का सम्मान प्रकृति का सम्मान माना जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब यह भी जान लेते हैं कि महिलाओं में उनका सबसे पवित्र अंग कौन सा है। दोस्तों, हमारे ऋषियों के अनुसार ब्राह्मण के पर पवित्र होते हैं, गाय की पीठ पवित्र होती है, घोड़ा और बकरियों के मुंह पवित्र होती है। लेकिन बात जब एक महिला की आती है तो उसके शरीर के एक हिस्से की पवित्रता की बात करें तो ऋषि मुनियों का कहना है कि महिला शुद्ध है। वैसे तो किसी भी महिला का सिर्फ एक हिस्सा नहीं बल्कि पूरा शरीर ही पवित्र है, लेकिन उसमें भी महिलाओं की नाभि सबसे ज्यादा पवित्र होती है। महिलाओं की नाभि में मां शक्ति का वास होता है। महिला की नाभि में तो इतनी शक्ति है कि बच्चों को जन्म देने वाली महिला की नाभि से ही कोख में पल रहे बच्चे का विकास होता है। महिलाओं को इस अंग की पवित्रता को बनाए रखने के लिए और मां शक्ति का सम्मान करते हुए रोजाना अपनी नाभि पर तेल जरूर लगाना चाहिए। जो महिला रोजाना नाभि पर तेल लगाती है, ऐसी महिला होती है सबसे ज्यादा भाग्यशाली, और ऐसी महिला होती रोग से दूर रहती है। ऐसी स्त्री से घर में सौभाग्य आता है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं।